अग्यार्ट को है भी एक टुडे वी डिसक्स नुमेरिकल बेश्डान इपी साइकलिक में तो तो सबसे पहले आप कुश्चन देखना कुश्चन पढ़ना है डाटा लिखना उसके बाद प्रावन साथ करना है क्या है इन एन इपी साइकली किया ट्रेन ने बाद रिकल बात किया था लास तुच्छर में इन आर्म परीज आने आर्म करीज टू यह एडबी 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 है रिंटी शिक्स एंड 45 ती बिश्च्छी इंट अड़ीज आपट आप न किया एंड़ीज क्या एंट प्लाक गवाइज अड़ीज विटेट करना वनविटेट्ट इड़ीए एंट क्लापवाइज सब्सक्राइब बूइन पर चेंज किया है तो हम ने चेंज किया इसको आप क्या इप और रिये तब क्या होगा तब what will be the speed of the gear means क्या है दो कुश्चन है एक कुश्चन में दो कुश्चन है पहले कुश्चन में क्या किया गियर एक को फिक्स कर दिया दूस्टे कुश्चन में क्या किया गियर एक को रोडेट कराया 300 RPM अब हमें पास EP-Cyclic gear train है तो हम लोग 36 का है एक हमारे पास पुटी 5 का है इसको हमने ऑ डीआ यह बोल दिया invol ऑप और इनके linked प्टीये क्या ठीचछप आई हैं कर दूस्टे और आइसे कैसे टाइस हैं आधे और क्या स्पीड आप्द आर्म दिया है आर्म की स्बीड कितना दिया है 150 डिग्री 150 आर्पीम वन फिफ्टी आर्पीम एंटी क्लाकस तो क्लाकस का मतलब क्या है निकालना है क्या असले इसे में टैस है जब हमने क्या किया, इफ गीर अभी क्या है, यहां पे क्या क्या है, जो speed of the gear A है, वो क्या fix है, तो fix के means क्या है, उसकी speed क्या, 0 है, उसकी speed कितनी है, 0 है, यानि जो gear A है, वो fix है, तो fix मतलब कोई rotation नहीं, speed क्या है, वो 0 है, अगर इफ, if gear A rotate 150 degree clockwise, सब्सक्राइब करेंगे तो हम लोग क्या सब्सक्राइब बनाएंगे इस टेबल में सबसे पहले क्या होगा सीरियल नंबर सीरियल नंबर होगा फिर कंडिशन आफ मोसन होगा क्या होगा क्या मोसन प्रोइट कराते हैं हम लोग उसके बाद क्या होगा स्पीड होगी क्या होगी स्पीड आप दा इलिमेंट इलिमेंट कितने तीन हैं हाँ इलिमेंट कितने तीन हैं कौन कौनस इलिमन्ट है कई कौन से लिमन्ट है एक गीर एए है एक आरम है आरम कौन Για हमने सी बोल दिया फिर हमने क्या इस यह सक्कूर करें तो हमारे फास में इस स्पीड क्या है जो इलिमट की वह एन है और पीयम में नहост newer में सो नहीं तो सबसे पहले क्या होगा पहले कीवें डाटा लिखेंगे उसके बाद टेबल बनाएंगे टेबल में सीरियल नमबर कंडिशन आप मोशन पहले किया फिर पर फिक्स तो अपर रिया उसके बाद पहला नमबर क्या करेंगे चिस्टा क्या करेंगे कंडिशन क्या है फिक्स दा आप और सी इंड रोटेट रोटेट गियर ए इन प्लस वन रिवोलूशन प्लस वन रिवोलूशन इन काउंटर क्लाक वाई यानि क्या है हमने काउंटर क्लाक वाई इसको पाजिट्यू मान दिया हमने क्या किया गियर जो फिक्स दा आल आल को फिक्स कर दिया रोटेट गियर A in plus one revolution in counter clockwise जैनी counter clockwise को हम लोगे क्या मान दिया प्लस मान दिया, plus means क्या है, direction में plus नेंगे, counter clockwise अगर plus दे रहे हैं तो clockwise क्या लेंगे, minus नेंगे, तो यह पहला हो गया, तो इसका speed क्या हो गया, 0 हो गया, arm को हमने fix किया अब गियर A तो प्लस 1 revolution कर रहे हैं प्लस 1 कर दिया NB निकालना है NB A से क्या कर रहा है मैच कर रहा है तो हम लोग जानते है NB upon N A equal to minus T A upon T B अगर इस टर्नल में सहें तो उनकी speed क्या होगी अपोजिट होगी इसलिए क्या minus लगा दिया तो क्या हो NB equal to T A upon T B आ जाएगा किबना आ जाएगा T A upon T B आ जाएगा और प्लस 1 आ जाएगा इसलिए 1 का multiply गरो चाहना करो ठीक है अब serial number 2 आ गाए serial number 2 क्या कहता है fix the arm fix the arm C and rotate gear A in plus X revolution in counterclockwise flux X revolution कर दो flux in in counterclockwise means क्या है अब हम लोग क्या है arm तो fix किया मगर आप हमने gear A को क्या किया X revolution rotate कराया कितना कराया X revolution कराया तो gear A to fix है ये क्या होगा X हो गया ये क्या होगा T A upon T B X हो गया कितना हो गया T A upon T B X हो गया फिर तीसरह है, तीसरह क्या है, add add प्लस Y प्राम है आल इलिमेंट अलिमेंट मीन्स क्या है हम लोग अब क्या करेंगे प्लस य य निया टोटल यहां पर चौता का है टोटल मोशन है टोटल मोशन का हो गया टोटल स्पीड का हो तो टोटल मोशन कितना आजाएगा, आर्म का वाई आजाएगा, इसका X प्लस Y आजाएगा, इसका TA अपान TV, X प्लस Y आजाएगा, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमें जो कंडिशन दी है, उसमें हम देखेंगे, तो क्या दिया है, आर्म की स्पीड वन फिप्टी आर्पि है, वो भी क्या है, काउंटर क्लाक वाईज, तो काउंटर क्लाक वाईज को हम लोग पास्ट्यू आने हैं, तो ये वाई लू किसके बराबर हो जाएगी, वाई के बराबर हो जाएगी, क्यानि वाई इक्पल्टी कितना आ गया, 150 रपिम, अब हम लोग का पास्ट्यू ले माइनस y के मतलब क्या है माइनस 150 rpm क्या माइनस 150 rpm आगई 150 rp मागई आप तीड अप बी कि इतना जाएगा एंवी इपको दिया है माइनस टीए अपान टीवी इंटू एक्स प्लस वाई यादा है तो अब वैलू रखना है माइनस टीए टीए की वैलू कितने है टीए की वैलू 36 है अपान 45 इंटू एक्स एक्स की वैलू कितने है माइनस 150 है प्लस वाई की वैलू 150 है सालप करने लिए बात इन भी आ गया इनल भी कितना आ गया देखो यहां से किप्लस में आया ने का बतलब यह प्लस में आने का बतलब बतलब क्या है क्योंकि हमने कहा लिया था हमने प्लस जो प्लस प्लस में आई तो प्लस के मतब क्या है यह तो पहला फुश्चन था इसी वे दूसरा कुश्चन अटाइच है दूसरा क्या टाइच है अगर इपार क्या टो प्लाइच अगर इफ गीर एक टूटो थीन स्व प्लस प्लस में अगाएग था इक एक टू माईनस थीन सो अब हमाहा पास क्या है य वाइन कितना बादख़्ीदा किटना जाएगा मानस 450 मान प्रिफ्टी एंटी निकलना एंगे क्वारए माइनस जोड़ दिया तो कितना आ गया चार पांट सुदास आ गया वह भी प्लस में आया तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे डाटा लिखेंगे डाटा लिखने के बाद प्र करेंगे टेबल का एक सिक्वेंस को फालो करेंगे फिर एक को रोटेशन करना तो आप कमेट बाक्स में लिख सकते हैं यह पहला कुष्चिन है आप सेकेंड कुष्चिन के बात करतें है इतल है हां कि कि शेकंड कुष्चन के वह भी साइक यह का域 मगर वह फोड़ा कंपाउंड है कंपाउंड कहा건 कि म्मींस क्या थोड़ा सा उसमें तीन की यह अभी कब निए कि हैं तो फिए कर देखते हैं देखते हैं डिएख देखें यह क्या है दूसरा कुछे यह लिखा वगा तो ब्रकुस्टन ग्यारें ट्रें तरी गियर अपकी बार क्या है तीन यज यह अब इसका डाइरम दिया है अभी हां बना जोगा गियर C C has sold in the figure the gear A has 72 internal teeth यानि क्या है जो गियर A है उसका internal teeth है कितना 72 है and gear C has 32 external teeth यानि क्या है जो गियर C है उसका क्या है 32 जो external teeth है and gear B miss with the both gear A and C जो B gear है वो दोनों से A से भी कर रहा है और B से भी कर रहा है and is carried on an arm जो arm में वो E up है जो arm में वो E up है this rotate about the center of A at 18 mm कितना 18 rpm यानि जो arm है arm कितना 18 rpm rotate कर रही है इप तक gear A is fixed condition दे दिया इप तक gear A is fixed determine the speed of the gear B and C यानि क्या है इस बार B और C की निकालना है जब gear A क्या कर दिया तो अब देखो यह diagram बना है इस डाइग्राम ना दिखा ओ तो मैं यहां बना दे रहा हूं पिर से पिर से बना दे रहा हूं बड़ा से diagram बनाऊंगा तो अब देखो भाई यह हमारे पास internal gear है उसके बाद यह C है उसके बाद यहां पर B gear यह B gear है फिर हमारे पास यह arm है आर्म क्या है सेंटर से है तो सेंटर से है यह हमारे पास E है यह F है यह gear A है यह gear क्या है C है यह gear B है तो हमारे पास कितने gear है तीन gear है और एक arm है तो क्या है यह gear है यह हमाएपास क्या है और में तो डिया है कि स्कुम्हाइपास क्या है और दिया है फिर उसके बाद कि दिया है तिकविज तिया है ते आप दिया है किस्पीड आप दिया है आर्म केतना है 18 तो इस बार डायक्षण नहीं दिया है क्लाकवाइण भी हो सकता है रायक्षण नहीं दिया और पिर जो ए hum क्या कर दिया क्विört कर दिया इसका मतलब ऑफ इसकी स्पीट 0roe गयी तो हमें B और C की स्पीड निकालना है। तो फिरूद उन्हों टेबलर मिचेट केलिए आप सबसे पहले देख़ी वाई टेबल बनाना सीखिए। बनाने में क्या क्या होगा इपी साइक्लिक किया रहे हैं जब देखों यह इंटर्नल टीज मिस्करते हैं तो स्पीड सेम होती है जब इस्टर्नल टीज मिस्करते हैं तो उनकी स्पीड क्या होती है अब बात करते हैं बात किसी जी करने का रहे हैं टेबल की बात करने जा रहे ह के सीडिया साथ ड़ Sag करेंगे कि जिसना प्र करें कि एड़िन की बातव करेंगे हैं क८ला करेंगे के पर मात अच्छरज क्णिट फूसर यह वाद करेंगे से इंडिशं का एक जिस्वाम करेंगे सुमार्ण करेंगे पर मॉसर की कितने element है इस बार चार element है तो चार element में कौन कौन सा है एक हमाए पास क्या है आर्म है उसके बाद पिर आर्म है फिर गीर क्या है फिर गीर मान लो आप क्या है प्र भी है पिर यानि हमार पास कितने इलिमेंट है चार इलिमेंट है चार आनि एलिमेंट में हम लोग बात करेंगे पहले serial number पिर condition of motion speed of the element वो भी RPM में arm है फिर arm से फिर gear C है फिर क्या है भी है फिर B से A मेंस कर रहा है यहीं power transmit होगा motion transmit होगा from one sub to another sub तो बात करते है one की तो one क्या है जिसको same sequence है जैसे पिछली बार था fix the arm fix the arm and rotate gear C in plus one revolution in counterclockwise मेंस क्या है हमने क्या किया arm को fix कर दिया rotate gear C in plus one revolution कर दिया क्या कर दिया arm को fix करने बाद C को हमने one revolution rotate कर रहा है C से क्या करेगा B rotate करेगा B से A rotate करेगा तो मुझा transmit होगा तो अब देखो क्या है arm को fix किया gear C को plus one revolution किया अब gear C और gear B miss कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा speed of the B upon speed of the C इक पर टूप टी था आप the minus T-C upon T-B. कितना हो जाएगा minus TC upon TB हो जाएगा फिर बात करते हैं आप gear A की बात करते हैं speed of the A की बात करते है speed of the A जो है जो A gear है वो B के साथ internal है तो internal है तो यहां पर बात करते हैं बात करते हैं, speed of the a upon speed of the b equal to, यहाँ माइनस नहीं आएगा, tb upon ta, कितना जाएगा, tb upon ta, अब speed of the a की बात करें, tb upon ta, tb upon into nb, nb कितना tc upon tb है, वो भी माइनस में हैं, तो फिर कितना जाएगा, tc upon ta, माइनस में tc upon ta, कितना जाएगा, कितना जाएगा, माइनस tc upon ta, यहांस देख लीजिए, nb upon na किया, तो tb upon ta, यहाँ गया, nb कि value रख दिया, nb कि value किया, minus tc upon tb, यहाँ गया, फिर हम लोग second hand, क्या है fix the arm, fix the arm, and plus x revolution, rotate the gear c in counter clockwise, जाएगा, क्या कर दिया, fix the arm, and plus x revolution, rotating gear c in counter clockwise, counter clockwise, एक यह गया, तो यह कर दिया, tc upon tb, इस देख दिया, minus tc upon ta, इस देख दिया, x से multiply कर दिया, x से multiply कर दिया, x से multiply कर दिया, ठीक है, multiply कर दिया, तिर उसके बाद तीसरा क्या है, आयड करना है, आयड करना है, तो आयड, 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 प्लस y revolution, y revolution from all the elements, from all the elements, फिर क्या किया, अब फिर क्या कर दिया, multiply कर दिया, x से, x से multiply करने बाद y add करेंगे, y add किया, y हो गया, x प्लस y हो गया, फिर क्या कर दिया, and add, and multiply x, ठीक है, यहाँ पर tc upon tb, इस प्लस y हो गया, minus tc upon tb, x plus y हो गया, ठीक है, यहाँ देख लीचे जहां से, उसके बाद पर total motion, total यही है, तो total हो गया, total कितना आ गया, आर्म यह हो गया, x plus y हो गया, minus tc upon tb, x plus y हो गया, plus tc upon tb, tb, x plus y हो गया, अब हम लोग क्या है, condition क्या दिया है, इस बार arm 18 rpm rotate कर रहा है, आर्म यहनी y, enough arm equal to y है, जो 18 rpm rotate कर रहा है, speed नहीं दिये, counter clock wise क्या नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया है, उसके बाद पर क्या है, हमसे क्या पुछा है, speed a को fix कर दिया, a की speed को fix कर दिया, यहाँ speed up a जो हो fix है, तो fix है, यहाँ जीरो हो गया, fix है, तो speed क्या होगी, 0 हो गई, तो 0 यह नहीं, क्या 0 है, minus tc upon ta, x plus y equal to 0 है, आप देखो यहाँ से, tc, tc भी दिया है, ta भी दिया है, tc भी दिया है, tc भी दिया है, तो यहाँ से क्या निकल गाएगा, यहाँ से y लिकता आएगा, तो कितना आदा हैगा, minus, minus tc, tc क्वैली कितनी है, 32 upon 72, x plus 18 equal to 0, x equal to 18 into 72 upon 32, इसको salt कर दिया, तो salt करने के बाद कितना आ गया, इदा देखो कितना आ गया, 8, 34, 8 से काट दिया, 8, 9, 20, 8, 32, फिर क्या कर दिया, 2 से काट दिया, 2, 9, 18, 2, कितना आ गया, 81.2 आ गया, 81.2 आ गया, x की value आ गया, 40.5 rpm, कितना आ गया, 40.5 rpm आ गयी, 40.5 rpm आ गयी, फिर फ्राम जिमेट्री, फ्राम जिमेट्री से देखेंगे, फ्राम जिमेट्री आगर देख लें, तो जिमेट्री से कहा दिख रहा है जो रेडियास आफ रेडियास आफ रेडियास आफ ए है वो किसके बराबर है रेडियास आफ C फ्लस टू टाइम साफ रेडियास आफ B देख लीजिए फ्राम जिमेट्री से रेडियास आफ एक पर टू रेडियास आफ सी प्लस टू टाइम साफ भी है तो हमारे पास क्या आगा है यहां से कहने क्लिए टीफ निकालेंगे तीनों गियर दूसरे से मेंस कर रहे हैं जब मेंस करते हैं उनका माडियूल सेम होता है आर है इकवल टू टी ची प्लस टू टाइम साफ टीवीग। अंब हम लोग वैयलू रखें अगर। तो वैयलू कितना दिया या इकवल टू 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 टाइम साफ टीवीगे तो यहां से टीवी उक्ल टू आ जाएगा 20 जमेट्री जब मेंस करते हैं क्यों से निकाला टीवी ग उनका माडूल सेम होता है यानि रेडियस को तीद के तर्म लिख सकते हैं तीद के तर्म लिख दिया तो 40 अपान 2 यानि 20 आ जाएगा तो अब हम लोग देखेंगे अब हम लोग देखेंगे अब सी अब सीधे वैलू रखना तो तीजी की वैलू कितनी है तीजी बैलू बतीज है 32 माइनस में 32 अपान 2 जीछ निगाल लिया इंटू एकस एकस की वैलू कितनी है 40.5 है plus y y की value कितनी है 18 है इसको साथ बन लिया तो यहां से nb आ गया nb आ जाएगा nb किसमें आएगा nb देखते हैं किसमें आता है nb की जो value आ रही है nb की जो value आ रही है minus 46.8 rpm minus 46.8 rpm अब minus 46.8 rpm आया अगर हमने arm की spirit को plus नहीं लिया है तो यहां पर यह minus आ रहा है इसका मतलब क्या है यह क्या है speed अभी nb equal to 46.8 rpm in the direction of in the direction of opposite to arm opposite to arm यानि जो arm की direction है उसके opposite motion करेगा यानि जो gear b होगा वो arm के opposite motion करेगा क्योंगि यह minus आ गया था तो यह plus आ गया एक बाद फिर से आप एक लीजिए पहले question पढ़ा तो question पढ़ा उसके बाद फिर diagram बनाया diagram ने बाद डाटा लिखा डाटा के बाद टेबलर फार्म टेबलर फार्म के सिकल सेम है fix the arm rotate the gear c plus one new illusion clockwise प्लाग वाइज प्लाग वाइज प्लिक्स आ है प्लाग यहां पर क्या है fix the arm and plus x multiply plus acceleration from plus acceleration from all the gear all the gear यानि क्या करेंगे plus acceleration सबसे क्या करेंगे वो multiply करेंगे फिर उसके बाद add करेंगे फिर total आजाएगा आई होग आप लोगो समझ में आया होगा thank you class आपनो down कर लीजे अगर कोई problem है तो comment box में आप comment कर सकते हैं thank you